Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो प्रश्नों की श्रृंखला में बढ़ते हुए आज हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट जिला जो हमारा होगा बांसवाड़ा। तो चलिए बांसवाड़ा में जितने भी पर्यटन स्थल हैं उनके बारे में बात करते हैं, क्वेश्चन आंसर जो है वो हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 41 है ये, सुनहरे द्वीपों का शहर किसे कहा जाता है? सुनहरे द्वीपों का शहर किसे कहा जाता है? तो बांसवाड़ा को सुनहरे द्वीपों का शहर कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, उदयपुर संभाग का सबसे बड़ा बाँध किस नदी पर स्थित है? उदयपुर संभाग का सबसे बड़ा बाँध माही नदी पर स्थित है। ठीक है, बांसवाड़ा से 18 किलोमीटर 3.10 किलोमीटर लंबाई और इसके क्या है, 16 गेट है। तो उदयपुर संभाग का जो सबसे बड़ा बाँध है वह पूछा जा सकता है किस नदी पर है, वह माही नदी पर है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 43, त्रिपुरा सुंदरी का प्राचीन मंदिर कहाँ स्थित है? तो त्रिपुरा सुंदरी मंदिर जो है वो कहाँ है? बांसवाड़ा जिले में। और इसका प्राचीन मंदिर जो है वह कहाँ है? उमरई गाँव में है। ठीक है, गाँव का नाम याद रखना है, उमरई गाँव। बांसवाड़ा के तलवाड़ा गाँव के निकट उमरई गाँव है, तो वहाँ पर त्रिपुरा सुंदरी का पुराना मंदिर जो है वह स्थित है। किस कारण त्रिपुरा सुंदरी के मंदिर को कनिष्क के पूर्व काल से प्रतिष्ठित माना जाता है? तो वह क्या रीजन है? मंदिर में सम्राट कनिष्क के समय का शिवलिंग होने के प्रमाण मिलते हैं, इसलिए यह एक रीजन हो जाता है त्रिपुरा मंदिर के कनिष्क के पूर्व काल से प्रतिष्ठित होने का प्रमाण। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 45, त्रिपुरा सुंदरी के मंदिर में स्थित पाषाण के सिंह पर स्थित 18 भुजा वाली प्रतिमा को किस नाम से जाना जाता है? तो यह किस नाम से जाना जाता है? तरतई माता के नाम से जाना जाता है, जो कि त्रिपुरा सुंदरी या त्रिपुरा महालक्ष्मी है। ठीक है, याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है कि इनकी कितनी भुजाओं वाली प्रतिमा है, तो 18 भुजाओं वाली प्रतिमा है त्रिपुरा सुंदरी के मंदिर में तरतई माता या त्रिपुरा महालक्ष्मी की। त्रिपुरा सुंदरी मंदिर के समीप शिलालेख किस काल का है? त्रिपुरा सुंदरी मंदिर के समीप जो शिलालेख है वह 1540 विक्रम संवत का है। राजस्थान का जलियांवाला बाग किसे कहा जाता है? तो राजस्थान का जलियांवाला बाग कहा जाता है मानगढ़ धाम को। ठीक है, क्यों कहा जाता है तो आपको पता है।
कि यहाँ पर जलियांवाला हत्याकांड की तरह यहाँ पर भी इसी तरीके का कांड हुआ था। तो मानगढ़ धाम, जिसे जलियांवाला बाग कहा जाता है राजस्थान का, जो कि बांसवाड़ा से पचासी किलोमीटर दूर आनंदपुरी के समीप स्थित है। तो आप लोगों ने चैप्टर पढ़ा था तो इतनी बारीकी से जो है यहाँ पर आपको पता चलता है, ठीक है। चैप्टर जो है कई बच्चे बोलते हैं हमने तो दो या तीन बार पढ़ लिया है, लेकिन इतनी गहराई से हमें जब महसूस होता है जब हम क्वेश्चन आंसर सीरीज करते हैं। मानगढ़ धाम को किस संत की कर्मस्थली माना जाता है? महान संत गोविंद गुरु, ठीक है। मानगढ़ धाम जो है किससे संबंधित है? गोविंद गुरु से संबंधित है। मानगढ़ धाम को राजस्थान का जलियांवाला बाग क्यों कहा जाता है? तो सभी को पता है कि यहाँ पर 1500 आदिवासियों की अंग्रेजों द्वारा गोलियों से हत्या कर दी गई थी, इसीलिए मानगढ़ धाम को जलियांवाला बाग कहते हैं। मानगढ़ धाम में मेला कब लगता है? इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। तो हर साल मार्ग शीर्ष पूर्णिमा को यह मेला लगता है। मानगढ़ धाम में जो मेला लगता है वह प्रतिवर्ष मार्ग शीर्ष पूर्णिमा को लगता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 51, अब्दुल्ला पीर किस मुस्लिम संत की मजार है? अब्दुल्ला पीर किस मुस्लिम संत की मजार है? तो यह बोहरा मुस्लिम संत अब्दुल रसूल इनकी मजार है। मुख्यतः बोहरा समुदाय के लोग ही यहाँ पर आते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 52, सीताबाड़ी के नाम से प्रसिद्ध मंदिर किस देवी देवता का है? तो यह माता सीता और लक्ष्मण का मंदिर है। इसके साथ ही यहाँ लव कुश का जन्म स्थान भी है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 53, सीताबाड़ी में स्थित कुंडों के नाम क्या हैं? तो एक तो सीता कुंड और लक्ष्मण कुंड है और दूसरा वाल्मीकि कुंड और सूर्य कुंड। शेरगढ़ किला बाराँ का मूल नाम क्या था? तो इसका मूल नाम था कोशवर्धन। अगला है क्वेश्चन, इसके साथ ही देखिए शेरशाह के कब्जा करने के कारण शेरगढ़ किला जो है इसे कहा जाने लगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए रामगढ़ भंड देवरा मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो रामगढ़ भंड देवरा मंदिर जो है वह भगवान शिव को समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन 56, रामगढ़ भंड देवरा मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह बाराँ जिले में 40 किलोमीटर दूर जो है वह यह स्थित है। रामगढ़ भंड देवरा मंदिर किस शताब्दी का है? रामगढ़ भंड देवरा मंदिर किस शताब्दी का है? तो यह मंदिर जो है वह 10वीं शताब्दी का है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 58 क्या कह रहा है कि रामगढ़ जो भंड देवरा मंदिर है इसमें किस प्रकार की वास्तु शैली है? तो इसमें खजुराहो शैली है। रामगढ़ भंड देवरा मंदिर में खजुराहो शैली है।
क्वेश्चन नंबर 59 है, रामगढ़ भंडदेवरा मंदिर को मिनी खजुराहो क्यों कहा जाता है? तो देखिए, इस मंदिर से रिलेटेड काफी क्वेश्चन है। रामगढ़ भंडदेवरा मंदिर को मिनी खजुराहो क्यों कहा जाता है? तो इसे क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें खजुराहो वास्ती वास्तु शैली का प्रयोग किया गया है। खजुराहो वास्तु शैली के कारण इस मंदिर को मिनी खजुराहो कहते हैं। एक ही मंदिर में एक देवता को मिठाई और सूखे फल व दूसरे को मांस मदिरा, यह राजस्थान के किस मंदिर का सही वर्णन करता है? तो देखिए, यह रामगढ़ भंडदेवरा मंदिर ही है, जहां एक ही मंदिर में एक देवता को तो मिठाई व सूखे फल और दूसरे को मांस मदिरा जो है वो चढ़ाया जाता है। चलिए फिर नेक्स्ट डे हम नेक्स्ट जिले के बारे में पढ़ेंगे कि वहां पर कौन-कौन से पर्यटन स्थल हैं जो कि हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.